किस संश्लेषित हेलोजन यौगिक का उपयोग मलेरिया के उपचार में किया जाता है? तो आपने ये सुना होगा क्लोरोक्विन, इसका उपयोग मलेरिया के उपचार में किया जाता है, क्लोरोक्विन, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न का आंसर आप मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, कौन सा परमाणु सबसे छोटे आकार का होता है? यहां पर जो ऑप्शंस दिए गए हैं उसमें से कौन सा परमाणु सबसे छोटे आकार का होगा? इस प्रश्न का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। पीड़ाहारी ज्वरनाशी गुणधर्म वाली होती है, तो पीड़ाहारी ज्वरनाशी गुणधर्म वाली होती है एस्पिरिन, ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। एलिसन ने प्रथम प्रभावी प्रतिजीवाणु को बनाने में सफलता प्राप्त की, उस प्रतिजीवाणु जीवाणु का नाम क्या है? तो उस प्रतिजीवाणु का नाम है आपका प्रोन्टोसिल, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करता है तो उस माध्यम को क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है आपका अपवर्तन, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। अल्कोहल पानी की अपेक्षा अधिक वाष्पशील होता है, ऐसा क्यों? क्योंकि आपका इसका क्वथनांक पानी से कम है, ऑप्शन नंबर ए यहां पर इसका क्वथनांक पानी से कम राइट आंसर है। जब बल लगाने से लंबाई में वृद्धि होती है तो विकृति कहलाती है, तो बल लगाने से यदि लंबाई में वृद्धि हो जाएगी तो उसको अनुदैर्ध्य कहा जाएगा, ऑप्शन नंबर यहां पर ए राइट आंसर है। ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी का उपयोग किया जाता है, तो ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी का उपयोग उपकरणों के मध्य वायरलेस संपर्क में, ऑप्शन नंबर यहां पर डी सही आंसर हो जाएगा। निम्न में से अदृश्य कण कौन सा है? तो अदृश्य कण आपका न्यूट्रिनो है, option number C neutrino right answer है। लेंस का केंद्रीय बिंदु क्या कहलाता है? तो लेंस का केंद्रीय बिंदु प्रकाशिक केंद्र कहलाएगा, option number B right answer हो जाएगा। प्रकाश एक पतली झिल्ली से होकर नेत्र में प्रवेश करता है, इस झिल्ली को क्या कहा जाएगा या क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है कॉर्निया, ऑप्शन नंबर यहां पर डी कॉर्निया इस प्रश्न के लिए राइट आंसर है। विद्युत धारा कहते हैं, तो विद्युत धारा जो है विद्युत आवेश के प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहा जाता है, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। टंगस्टन का गलनांक कितनी डिग्री सेल्सियस होता है? तो टंगस्टन का गलनांक जो होता है वो आपका 3380 डिग्री सेल्सियस होगा। यहां पर आपका ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है थायराइड ग्रंथि कहाँ स्थित होती है? तो जो थायराइड ग्रंथि होती है वो आपकी यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा? गले में स्थित होती है, ऑप्शन नंबर सी गला इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। आप सभी को पता होगा गले में होती है थायराइड ग्रंथि। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। इसमें आपसे पूछा गया है जीवन रक्षक हार्मोन के बारे में पूछा गया है। तो जीवन रक्षक हार्मोन जो है वो आपका अधिवक होता है, इस ग्रंथि से स्रावित होता है, अधिवक से स्रावित होता है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। मानव शरीर की कौन सी ग्रंथि एक साथ अंतःस्रावी और बहिर्स्रावी दोनों तरह कार्य करती है? तो अग्नाशय ये दोनों तरह कार्य करती है, अंतःस्रावी भी और बहिर्स्रावी भी। इंसुलिन उत्पादित होता है, तो इंसुलिन जो है आपका अग्नाशय द्वारा <clears throat> उत्पादित होता है, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है।
निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन है? तो यहाँ पर जो ऑप्शन एंटी ड्यूरेटिक हार्मोन, तो एंटी ड्यूरेटिक हार्मोन है आपका वैसोप्रोपीन, ऑप्शन नंबर यहाँ पर वैसोप्रोसिन, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। मानव शरीर की पैर की हड्डियां हैं तो फिबुला और टीबिया ये मानव शरीर की पैर की हड्डियां कहलाती हैं। ईईजी का प्रयोग किसकी गतिविधि दर्ज करने के लिए किया जाता है? तो ईईजी का प्रयोग किया जाता है मस्तिष्क की गतिविधि दर्ज करने के लिए, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। कांडरा या टेंडम जोड़ता है, तो जो टेंडम होता है वो जोड़ता है आपका यहाँ पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा पेशी से हड्डी को, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। सर्वग्राही कौन से रुधिर वर्ग का होता है? तो सर्वग्राही जो होता है वो होता है आपका A B, option number A यहाँ पर राइट आंसर है। सर्वदाता कौन सा होता है? तो सर्वदाता होता है आपका ओ, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। यदि माता पिता में से एक का रुधिर वर्ग ए बी है, दूसरे का ओ हो, तो बच्चों का क्या होगा? तो बच्चों का हो जाएगा आपका ए या बी, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। किसी, किस प्रक्रिया द्वारा श्वसन के दौरान गैस रुधिर में प्रवेश करती है और फिर उसे छोड़ जाती है? तो ये प्रक्रिया कहलाती है आपकी परासरण, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। मनुष्य की लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल कितना होता है? तो लाल रक्त कणिकाओं का 120 दिन का जीवन काल होता है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही आंसर है, 120 दिन। मनुष्य की श्वेत रक्त कणिकाओं का जीवन काल कितना होता है? तो दो से लेकर चार दिन होता है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। पेसमेकर का संबंध किससे होता है? तो पेसमेकर जो है उसका संबंध होता है हृदय से, आ, क्या बोलते हैं, दिल की धड़कन प्रारंभ करना, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा, पेसमेकर का कार्य। और संबंध किससे होता है? तो संबंध होता है हृदय से, ऑप्शन नंबर बी हृदय से संबंध और कार्य होता है दिल की धड़कन को प्रारंभ करना। नाड़ी दर कहाँ से मापा जाता है? तो जो नाड़ी दर है वो आपका धमनियों से मापते हैं, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा धमनी। मानव शरीर में खून का शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को कहा जाता है डायलिसिस, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। यदि आपकी किडनी खराब हो गई तो डायलिसिस करना पड़ता है, तब आप जीवित रहते हो। खून को बाहरी तरीके से साफ करना होता है। स्वस्थ मनुष्य में प्रति मिनट स्पंदन, हृदय स्पंदन कितना होता है? सभी को पता है बहत्तर बार होता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक रूप से फल पकाने वाला हार्मोन है? तो आपका एथिलीन प्राकृतिक रूप से फल पकाने वाला हार्मोन है, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन पादप कोशिकाओं को इस प्रकार बढ़ने के लिए प्रेरित करता है जिसमें पादप प्रकाश की ओर मुड़ा प्रतीत होता है? तो ये जो है आपका ऑप्शन नंबर ऑक्सीजन सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। पादप वृद्धि हार्मोन किससे निकाले जाते हैं? तो ये कवक से निकाले जाते हैं पादप वृद्धि हार्मोन, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। कोशिका विभाजन में मदद करने वाला हार्मोन कौन सा है? तो कोशिका विभाजन में आपका साइटोकिनिन, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा, मदद करता है कोशिका विभाजन में। बौने पौधों को किसके अनुप्रयोग से लंबा किया जाता है? तो बौने पौधों को यहां पर सही आंसर हो जाएगा जिबरेलिन के अनुप्रयोग से लंबा किया जाता है, ऑप्शन नंबर ए। पशुओं में हीमोग्लोबिन के सदस्य पौधों में कौन सा अणु होता है? तो पशुओं में हीमोग्लोबिन और पौधों में क्लोरोफिल, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही आंसर है।
ऑक्सिट ऑक्सीनोमीटर का प्रयोग क्या है? तो पौधों की वृद्धि दर को मापना, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा, पौधों की वृद्धि दरों को मापना। अग्नि नीरजा रोग किससे संबंधित है? तो अग्नि नीरजा रोग आपका ये सेब से संबंधित है, ऑप्शन नंबर ए सेब यहाँ पर राइट आंसर है। पौधों में फ्लोएम किसके लिए उत्तरदायी है? तो पौधों में जो फ्लोएम होता है वो जल वहन के लिए उत्तरदायी है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है, जल वहन के लिए। पौधों में जाइलम किसके लिए उत्तरदायी है? तो जो माफ कीजिएगा, जाइलम होता है जल वहन के लिए, ऑप्शन नंबर बी, जा से जाइलम और जा से जल वहन याद रखना, ठीक है। जाइलम काय के लिए होता है? जल वहन के लिए। और फ्लोएम काय के लिए होता है? तो फ्लोएम होता है आहार के लिए। यहाँ पर गलत टिक लग गया है, सही कर लो, सही कर लो, सही कर लो। फ्लोएम से फा से फूड, फा से फ्लोएम और फा से वो जो है फूड मतलब आहार, ठीक है। और जा से जल, जा से xylem, option number B. Cranium, cranium या कपालिका के ऊपरी भाग को ढकने वाली मांसपेशी क्या कहलाती है? तो उस मांसपेशी को कहा जाता है आपका galena app, aponeurotica, option number A यहां पर सही आंसर है। मानव शरीर में क्रेनियन तंत्रिकाओं की संख्या कितनी होती है? तो मानव शरीर में बारह जोड़ी क्रेनियन तंत्रिकाएं होती हैं, option number A right answer है। विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? तो टोकोफेरॉल विटामिन ई का रासायनिक नाम है। कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? तो कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र है N A O H, option number A. Plaster of Paris जिसको पीओपी बोलते हैं उसका रासायनिक सूत्र क्या है? तो calcium sulphate hemihydrate, option number D यहां पर सही आंसर है। विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र क्या हो जाएगा? तो विरंजक चूर्ण होता है आपका C A O C L two, option number B यहां पर राइट आंसर हो जाएगा विरंजक चूर्ण के लिए। विरंजक चूर्ण का रासायनिक नाम तो ये है आपका calcium oxychloride, option number A right answer हो जाएगा। ब्लीचिंग पाउडर निम्नलिखित में से किससे गुजार के तैयार किया जाता है? तो ब्लीचिंग पाउडर बुझे हुए चूने पर क्लोरीन को गुजारने से तैयार किया जाता है। और ये रहा आज का आखिरी क्वेश्चन, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया के रूप में बाजार में लाए जा रहे प्रति अम्ल का मुख्य तत्व क्या है? तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया MgOH का होल ट्वाइस, ऑप्शन नंबर यहां पर सी सही आंसर है। और आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन है, इस प्रश्न का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि अधिक ऊंचाई में मानव शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं पर क्या होगा उनका। आपको मैं दो ऑप्शन दे रहा हूं, इसमें से एक सही आंसर है। आकार में बड़ी हो जाती हैं कि संख्या में बढ़ जाती हैं, इनमें से कोई एक आंसर सही है कमेंट बॉक्स में बताओ। आकार बढ़ जाएगा या संख्या, इस प्रश्न का आंसर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट देके करके हमें बताइएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को शेयर कर देना, आपको रोज सौ क्वेश्चन मिलेंगे। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बहुत बहुत धन्यवाद।